कैसे आप सिर्फ नारियल तेल अप्लाई करके आपके चेहरे के सारे काले दाग धब्बे, झाइयाँ, निशान जड़ से ख़त्म कर सकते हैं और बिल्कुल आपको 100% बहुत अच्छे इसके रिजल्ट दिखाई देंगे। आपके चेहरे पे चाहे झाइयों के काले निशान हो, चाहे आपको पिंपल्स बहुत हुए हो वो निशान छोड़ गए हो, या फिर आपके चेहरे पे टैनिंग पड़ी हो, किसी भी तरह के आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे हो रखे हो, मेरे बताए हुए तरीके से आप इस तरह से सिर्फ नारियल तेल रोज रात को सोने से पहले अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे, आपके चेहरे की झाइयाँ चली जाएंगी, काले दाग धब्बे चले जाएंगे, चाहे पिंपल्स के निशान हो, चाहे सन टैनिंग के निशान हो, बिल्कुल आपका चेहरा एकसार हो जाएगा, सारे दाग धब्बे काले आपके चेहरे के चले जाएंगे और आपकी स्किन ग्लोइंग भी बनेगी, स्किन को प्रॉपर हाइड्रेट भी मिलेगा और आपकी स्किन के लिए नारियल तेल बहुत ही अच्छा रहेगा। कोई भी महंगे से महंगा नाइट क्रीम, कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट आपके लिए वो नहीं कर पाएगा जो सिर्फ नारियल तेल आपके लिए कर जाएगा। बिल्कुल आप हैरान हो जाएंगे, इतने अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके चेहरे पे काले दाग धब्बों पे आपने नारियल तेल लगाया और आपके दाग बिल्कुल चले गए, चेहरा बिल्कुल साफ हो गया। नारियल तेल में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती है, अगर आप उसको अपने फेस पे लगाएंगे तो जो हीलिंग प्रोसेस है स्किन का वो तेज होने लगता है। जहाँ से स्किन हमारी डेड हो जाती है, काले दाग पड़ जाते हैं, वहाँ से हमारी स्किन के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। नारियल तेल उसको जो है ठीक करता है, हील करता है और स्किन को जो है एक, एक मैसेज पहुँचाता है कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है और वहाँ से स्किन का जो है सर्कुलेशन ब्लड का वो चालू होता है और आपके निशान ठीक होना स्टार्ट हो जाते हैं जो कि परमानेंट आपके फेस पे रह गए हैं। क्या होता है, मैंने काफ़ी लोगों को देखा है फेस पे इधर काली सी झाई पड़ जाती है और आपके फीचर्स कितने भी सुंदर क्यों ना हो, आँख नाक आपके बिल्कुल ढक जाते हैं, बिल्कुल पहला आपका जो है कोई भी आपको देखता है तो सीधी नज़र झाइयों पे ही जाती है, इतनी चीक्स हमारे ख़राब हो जाते हैं। काफ़ी मैंने ऐसे भी देखा है पूरा फेस साफ होता है, कोई झाइयाँ नहीं होती है, नाक पे इधर झाई पड़ जाती है। मेरी एक फ्रेंड है, वो बहुत ही सुंदर थी, अभी भी बहुत सुंदर है, उसको क्या होता है, उसको हो गई झाइयाँ, उसको क्या हुआ सिर्फ नाक के बीच में यहाँ झाई हुई इधर को, और वो देखने में इतना ख़राब लगता था। उसने तरह तरह की क्रीमें अप्लाई करी, महंगी महंगी चीज़ें लगाई, उसको कोई भी आराम नहीं मिला। मैंने उसको नारियल तेल बताया, उसने नारियल तेल अप्लाई करा, उसने खुद बोला कि यार मेरी झाइयाँ ना हल्की पड़ गई हैं, ख़त्म होती जा रही हैं धीरे धीरे। तो आपको क्या करना है, अगर आपके भी चेहरे पे जो है झाइयाँ काले दाग है तो आपको मेरा बताया तरीका अपनाना है और अपने काले दाग धब्बों से छुटकारा पाके स्किन आपकी एक साथ बना लेनी है, ठीक है।
आपको लगेगा नारियल का तेल, जो हम घर में नारियल का तेल यूज़ करते हैं, हिंदुस्तान में और साथ में पाकिस्तान में कोई ही ऐसा घर होगा, 90% घरों में आज के टाइम में भी नारियल तेल का इस्तेमाल होता है। मेरे हस्बैंड जो है मुझसे चार पाँच साल बड़े हैं, उन्होंने बचपन से नारियल तेल अपने बालों में लगाया है, उनके बाल आज तक सफ़ेद नहीं हुए हैं। बिल्कुल मेरे भी जो दिखने लगे हैं वह ग्रे हेयर, लेकिन उनके बाल एक एक बाल काला है उनका, क्योंकि नारियल तेल में बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज होती है, जो है जो है एजिंग प्रोसेस को भी स्लो करता है, जो जड़ें हैं उनको जो है तंदुरुस्त रखता है, हेल्दी रखता है। तो ये चीज़ें जो है नारियल तेल बहुत ही हेल्दी होता है हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए। तो आपको जहाँ पे भी काले दाग धब्बे हैं, झाइयाँ, जैसे मान लो आपके फेस के इस एरिए में है, तो आपने क्या करना है, आपको नारियल तेल लेना। आप चाहे तो इसको गर्म भी कर सकते हैं, चाहे तो ठंडा भी लगा सकते हैं। आप एक बर्तन में पानी लेना और उसमें आपने एक कटोरी में नारियल तेल डाल के रख दिया, गैस चला के आपका नारियल तेल गर्म हो जाएगा। आपको डायरेक्ट गैस पे उसको गर्म नहीं करना है, डबल बॉइलिंग प्रोसेस के तरीके से उसको गर्म करना है, ठीक है। अभी हमने क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पे नारियल तेल लिया, आपको नारियल तेल जहाँ पे भी, जैसे मान लो आपको इधर को है काले दाग धब्बे, मुझे जैसे एक आधा पिंपल का निशान है इधर है, तो आपने क्या करना है, पहले लगाना है। फिर आपने क्या करना है, आपको जहाँ भी आप उधर लगाना, मैं आपको इधर बता रही हूँ, चाहे नोज पे है, फोरहेड पे, जहाँ पे भी है, फिर आपने मसाज करनी है, ज़्यादा देर नहीं करनी है, आपने चार पाँच मिनट के लिए इस तरह से मसाज करनी है, नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से आपने मसाज करनी है अपने दाग पे, और बढ़िया से आपको वहाँ पे नारियल तेल लगा लेना है। और बहुत ही जल्दी आपके जो दाग है ना वो ख़त्म होने स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी स्किन वहाँ से साफ होने स्टार्ट हो जाएगी। एक बार आपको कुछ दिन आप अप्लाई करेंगे, शुरुआत में दस पंद्रह दिन आपको ऐसे लगेगा कि ये हल्का काला तो नहीं पड़ रहा है यहाँ से, वो उसका ठीक करने का प्रोसेस होगा। आपको कंटिन्यू लगाते रहना है, बहुत देर तक आपने मसाज नहीं करना है, बस आपने पाँच मिनट मसाज कर लेना है, आपके लिए काफ़ी रहेगा। और उसके बाद आपको इसको धोना नहीं है, आपको फिर ऐसे ही अपने फेस पे लगा हुआ छोड़ देना है। और सुबह में आपको उठ के अपना, जैसे आप फेस वॉश करते हैं उस तरीके से आपको अपना चेहरा धो लेना है। एक तो ये तरीका आपको अप्लाई करना है अपने चेहरे के काले दाग धब्बे झाइयों से निजात पाने के लिए। दूसरा मैं आपको साथ में एक चीज़ और बताऊंगी, आप हफ्ते में तीन बारी क्या करना, जो एलोवेरा का पौधा होता है ना, उसका एक पल्प आपने काट लिया, जो उसकी पत्ती होती है उसको बीच से चीर के जो अंदर का गुद्दा होता है ना, उसी के साथ पत्ते के साथ ही उसको ऐसे रगड़ लेना अपने फेस पे, इस तरह से रगड़ते रहना रगड़ते रहना। आपको आराम से पंद्रह बीस मिनट उसको अपने फेस पे रब करना है, चाहे तो आप डेली भी कर सकते हैं, चाहे तो आप हफ्ते में दो तीन बारी भी कर सकते हैं। आपका फेस जो भी आपकी प्रॉब्लम है, दो चीज़ें करें, चाहे आपको काले दाग धब्बे हैं, चाहे झाइयाँ बनी है, चाहे पिंपल्स आते हैं, चाहे आपकी स्किन रूखी सूखी बेजान है, चाहे स्किन पे ग्लो नहीं है, सब कुछ ठीक होके।
आप अपना फेस पाएंगे बिल्कुल साफ सुथरा, एक सार दाग खत्म, धब्बे खत्म, झाइयाँ खत्म, चेहरा गोरा चिट्टा और साथ में स्किन ग्लोइंग, बिल्कुल बहुत बढ़िया से आपकी स्किन ग्लो करेगी, ब्राइट आपको आपकी स्किन लगेगी। इस तरीके से आपने ये दोनों चीज़ें अपना लेनी है, लाइफ में कुछ और लगाने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी अगर आप ये नुस्खे अप्लाई करते हैं। बहुत सारी ऐसी आसपास हमारी चीज़ें होती है, हमें उनके बारे में नॉलेज नहीं होती है, जो कि हमारे लिए, हमारी स्किन के लिए, बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। और एलोवेरा जेल का, एलोवेरा का पौधा आप चाहे घर में भी मिल जाता है सबके, अगर आपके पास नहीं है तो आस पास में आपको कहीं भी मिल जाएगा, किसी मंदिर में, किसी पार्क में, या फिर आप जो है एलोवेरा बहुत जल्दी ग्रो करता है, एक से दो बनने में टाइम नहीं लगता। आप एक पौधा ले भी लेंगे, कहीं से ले आएंगे, आप विश्वास करिए, आप एक महंगी क्रीम भी तो लाते हैं ना, वो रामबाण होगा आपके लिए, बहुत अच्छा रहेगा। एलोवेरा आप अपने स्किन के लिए घर में रख लीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप चाहे तो उसको अपने बालों की जड़ों में भी लगा सकते हैं। जड़ें मजबूत बनेंगी, बाल सिल्की बनेंगे, घने बनेंगे, बहुत ही तेजी से आपके बाल ग्रो होंगे। एलोवेरा के बहुत फायदे हैं, मैं काफ़ी यूज़ करती थी एलोवेरा भी। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें नहीं पता होता, कुछ ऐसे टिप्स होते हैं हम नहीं यूज़ करते, लेकिन वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा काम कर सकते हैं। तो आपको ये चीज़ें यूज़ करनी है, लाइक कर देना है वीडियो को और आगे शेयर कर देना है। जिनको नहीं पता है उनके पास है, आपकी बहन है, वाइफ है, फ्रेंड है, हस्बैंड है, लड़के चाहे लड़की, कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकता है। कोई भी आपकी उम्र है बीस, तीस, चालीस, पचास, पंद्रह, आप यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो पूरे फेस पे भी नारियल तेल से मसाज कर सकते हैं, आपकी स्किन को टाइट बनाता है, आपकी झुर्रियाँ ख़त्म करता है। और अगर आपके पास कोकोनट वर्जिन ऑयल है, वर्जिन कोकोनट ऑयल है तो वो भी अच्छा है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, वरना आप जो नॉर्मल नारियल का तेल होता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप व्लॉग देखना पसंद करते हैं तो मैं आजकल व्लॉग भी कंटिन्यू बना रही हूँ। मेरा व्लॉग चैनल है Jyoti Mahalwal व्लॉग्स, वहाँ पे जाके सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ से जाते हैं तो कमेंट में बता देना कि दीदी हम आपके ब्यूटी चैनल से आए हैं, ठीक है। तो वो भी आप चाहे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, चाहे आपको स्किन की, बालों की, आप कमेंट में मुझसे पूछना, मैं उसी टॉपिक पे जल्दी से जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। और मैं सबके कमेंट पढ़ती हूँ, लाइक भी करती हूँ। बिल्कुल कमेंट करना, भर भर के अपना प्यार देना, अपनी राय देना, कुछ कमी है, गलती है तो वो भी निकालना। मैं सबके कमेंट पढ़ती हूँ, सारे कमेंट पढ़ती हूँ, आपका कमेंट ज़रूर पढ़ूंगी और लाइक भी करूँगी। ओके, तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.